Karnataka के Tumakuru में 2015 में Rangaraju नाम के एक शख्स ने कंप्यूटर क्लास से लौट रही 21 साल की महिला का गला रेत कर हत्या कर दी थी। महिला की मौत के बाद Rangaraju ने महिला की लाश के साथ संबंध बनाया। पुलिस उसकी तलाश कर रही थी और आखिरकार उसे गिरफ्तार कर लिया गया। Tumakuru जिला और सत्र अदालत ने उसे दो आरोपों में दोषी ठहराया। हत्या के आरोप में अदालत ने उसे आजीवन कारावास की सजा के साथ पचास हजार रुपये का जुर्माना लगाया। दूसरी सजा बलात्कार के लिए पच्चीस हजार रुपये के जुर्माने के साथ दस साल की जेल थी। Rangaraju ने कहा कि हत्या और बलात्कार का कोई प्रत्यक्षदर्शी और सबूत नहीं है, इसलिए Rangaraju ने कर्नाटक उच्च न्यायालय में अपील दायर की। उच्च न्यायालय ने कहा, Rangaraju ने लड़की की हत्या की और जिला अदालत की हत्या की सजा सही थी। हालांकि मृत शरीर के साथ यौन संबंध बनाना अवैध नहीं है, क्योंकि मृत महिलाओं की सुरक्षा के लिए कोई कानून ही नहीं है, इसलिए बलात्कार के लिए सजा का कोई आधार नहीं है। इसलिए हम उसे उस पर लगे बलात्कार के आरोप से बरी करते हैं। हालांकि हत्या के लिए उम्र कैद की सजा अभी भी कायम है। इसके अलावा कर्नाटक उच्च न्यायालय ओर से और भी फैसला आया। उन्होंने कहा, कनाडा, न्यूजीलैंड, दक्षिण अफ्रीका और यूके में लाशों के साथ यौन संबंध को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया है। उच्च न्यायालय ने कहा कि कर्नाटक राज्य सरकार को ऐसे कानून बनाने चाहिए जो लाशों के साथ यौन संबंध को प्रतिबंधित करते हैं। इससे लोग इस तरह की हरकतें करने से बाज आएंगे। High Court ने यह भी कहा कि शवों के साथ सेक्स का लुत्फ उठाना नेक्रोफीलिया कहा जाता है। ये एक मानसिक विकार है। लाशों को अस्पतालों और निजी मुर्दाघरों में पोस्टमार्टम और अन्य प्रतिक्रियाओं के लिए रखा जाता है। जो लोग नेक्रोफीलिया में शामिल होना पसंद करते हैं, वे जानबूझकर यहाँ नौकरी करते हैं। ये एक मनोवैज्ञानिक समस्या है। वे युवा मृत लड़कियों के शरीर पर यौन हमला करने से आनंद प्राप्त करते हैं।
इस सब को रोकने के लिए उच्च न्यायालय ने सरकार और निजी मुर्दाघरों को अगले छह महीनों के भीतर सीसीटीवी कैमरे लगाने की सिफारिश की है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि इस तरह के मामले ना हो, उन्होंने राज्य सरकार से नए कानूनों को लागू करने के लिए कहा है।